So guys welcome back to our channel dynamic techno. दोस्तों मेरे पास एक 5G mobile है दोस्तों, उसमें मेरा 5G network आता है। तो होता क्या है दोस्तों, एक प्रॉब्लम मुझे दिखाई देता है मेरा मोबाइल पर। होता क्या है दोस्तों, यहाँ पर 5G network से ऑटोमेटिकली 4G network में आ जाता है, यानी कि बार बार दोस्तों अगेन एंड अगेन यहाँ पर 5G network से यहाँ पे 4G network पर ऑटोमेटिकली चेंजेस होता रहता है। तभी मुझे प्रॉब्लम ये होता है दोस्तों, मैं जब भी 5G को अनलिमिटेड चलाने की कोशिश करता हूँ तभी यहाँ पर मेरा अनलिमिटेड में चला नहीं सकता हूँ बाय डिफ़ॉल्ट ऑटोमेटिकली चेंजेस होने के बाद। सो आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा दोस्तों, एक सेटिंग आपको अपना मोबाइल पर करना है, तब दोस्तों यहाँ पे अपना मोबाइल पर हमेशा आप 5G network चला सकते हैं, यानी कि ऑटोमेटिकली दोस्तों कभी भी चेंजेस नहीं होगा। आप यहाँ पे 5G network ही रहेगा दोस्तों, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा, अनलिमिटेड यूजेस कर सकते हैं डाटा 5G network से। तो कैसे करना है दोस्तों, चलिए आपको बता देता हूँ प्रैक्टिकली, तब आपको यहाँ पे समझ में आ जाएगा। पहले दोस्तों आपको देखने के लिए मिलेगा, मैं स्क्रीन पर आ चुका हूँ। तो यहाँ पर देखने के लिए मिलता है दोस्तों, मैं नोटिफिकेशन बार पर आने के बाद यहाँ पे ये 4G मेरा नेटवर्क आ रहा है दोस्तों, मेरा 5G mobile पर, ठीक है जी। यहाँ पे जियो 4G लिखा हुआ है और यहाँ पे 4G network भी आ जाता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे क्या करना है दोस्तों, अपना मोबाइल का सेटिंग पर आपको चले आना है। जो भी ब्रांड आप यूज करते हैं दोस्तों, आपको बेसिकली मोबाइल का सेटिंग पर चले आने के बाद यहाँ पे आपको SIM card and mobile network पर आपको चले आना है। चले आने के बाद दोस्तों जो भी आप सिम यूज करते हैं वो सिम पर आपको क्लिक कर लेना है। इसमें क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा प्रीफर नेटवर्क टाइप, इसमें आपको क्लिक करना है। इसमें दोस्तों आपको यहाँ पे प्रीफर 5G और प्रीफर LTE दोनों ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाता है। जैसे कि यहाँ पे मेरा 4G network आ रहा है दोस्तों, भी मेरा प्रीफर 5G होके भी 5G 4G network आता है। तो जैसे कि यहाँ पे मैं प्रीफर LTE कर लिया हूँ, LTE करने के बाद यहाँ पे ऑटोमेटिकली 4G change हो चुका है, यहाँ पे LTE पर सेट हो चुका है। Then यहाँ पे 5G कर लूँगा, 5G करने के बाद यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा 5G plus अभी आ चुका है। यानी कि दोस्तों मैं जब यहाँ पे जो प्रीफर नेटवर्क को यहाँ पे मैं एक बार टाइप यानी कि चेंज करता हूँ, तभी दोस्तों यहाँ पर ये मेरा नेटवर्क जो होता है वो चेंज होता है। लेकिन यहाँ पे कुछ टाइम के लिए दोस्तों यहाँ पे ये 5G यहाँ पे आ जाता है, लेकिन फिर से यहाँ पे ऑटोमेटिकली चेंजेस हो जाता है, मेरा 5G network से 4G network automatically changes हो जाता है। तो यहाँ पे आपको कैसे दोस्तों ये प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करना है, 5G network कैसे ही रखना है, आपको यहाँ पे आपको बता देता हूँ। तो करना क्या होगा दोस्तों, आपको बेसिकली यहाँ पर अपना मोबाइल का डायलर पर आपको चले आना है। चलिए मैं मोबाइल का डायलर पर चले आऊँगा। Then यहाँ पे आपको डायल करना है दोस्तों स्टार हैच स्टार, then यहाँ पे हैश देके 4636, then आपको हैच स्टार हैच स्टार देना है। Then यहाँ पे एक टेस्टिंग का ऑप्शन आ जाएगा। Then यहाँ पे आपको फ़ोन इन्फॉर्मेशन ऑन पर आपको क्लिक करना है। इसमें क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा, यहाँ पर कई सारे ऑप्शन यहाँ पर मिल जाता है। थोड़ा सा यहाँ पे आपको यहाँ पे क्लिक करने के बाद थोड़ा सा आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। Then यहाँ पे सेट प्रीफर नेटवर्क टाइप, इसमें दोस्तों आपको कई सारे ऑप्शन मिलता है, N R L T E D लिखा गया है, इसमें आपको क्लिक कर लेना है। इसमें क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा, इसमें थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करने के बाद एन आर ओनली लिखा हुआ है दोस्तों। एन आर ओनली पर आपको क्या करना है, एन आर ओनली को आपको सिलेक्ट करके आपको यहाँ पे सेट कर लेना है।
सेट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा ये एनआर ओनली पर सेट हो चुका है। तो जैसे यहाँ पे एनआर ओनली में किया हूँ तो दोस्तों आपको देखने के लिए मेरा जो मेरा नेटवर्क होता है वो ऑटोमेटिकली अभी 4G से 5G कन्वर्ट हो चुका है। देखने के लिए मिलेगा दोस्तों यहाँ पे 5G प्लस आ चुका है। तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा दोस्तों आपको ऐसे ही चेंज कर लेना है। पहले आपको यहाँ पे चेंज करने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे आपको बैक चले आना है। देन यहाँ पे आपको चेक करना है दोस्तों जो आपका 5G प्लस होता है वो ऑटोमेटिकली कभी भी चेंजेस नहीं होगा 4G में। एनआर ओनली को एनेबल करने का एक प्रॉब्लम है दोस्तों, कोई भी आउटगोइंग कॉल नहीं कर सकते हैं, कोई भी इनकमिंग कॉल नहीं आ सकता है। जब कभी भी दोस्तों आपको यहाँ पे कोई भी इनकमिंग कॉल या फिर आउटगोइंग कॉल करना है तभी दोस्तों आपको क्या करना है, जो एनआर ओनली को आपको प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप का आपको चेक आपको चेंज कर लेना है। और जब कभी भी दोस्तों अनलिमिटेड आपको डाटा को यूजेस करना है, इंटरनेट चलाना है, तभी आपको 5G में तभी एनआर ओनली को जाके आपको एनेबल करके आप आराम से 5G network चला सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट में अनलिमिटेड। इस तरीके से दोस्तों अगर आपका जो 4G अपना 5G फ़ोन में दोस्तों ऑटोमेटिकली 5G network automatically changes होता है 4G में, तो इस तरीके से ये प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर लेना है दोस्तों। फिर भी कोई भी प्रॉब्लम आता है नेटवर्क के रिलेटेड मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं आपको ज़रूर गाइड करूंगा। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों ये जो एनआर ओनली को जब एनेबल करेंगे तभी आपका फुल नेटवर्क दिखाएगा दोस्तों, कोई भी नेटवर्क में प्रॉब्लम नहीं आएगा। बस आपको ये प्रॉब्लम आता है दोस्तों, किसी को भी आप कॉल नहीं कर सकते या फिर कोई भी आपको कॉल नहीं आएगा, ये प्रॉब्लम होता है, ठीक है जी। और आप, आप, और आप यहाँ पे अनलिमिटेड डाटा यूजेस कर सकते हैं एनआर ओनली को एनेबल करके। ऑलराइट।